फ्रेंड्स, अगर आप नेटफ्लिक्स से रेगुलर जुड़े हुए हैं तो आपको इंडियन प्रेडेटर इस सीरीज़ के बारे में पता ही होगा। नेटफ्लिक्स द्वारा मार्च से शुरू की गई इस सीरीज़ में इंडिया के अलग अलग शहरों में घटी सच्ची और चौंकाने वाली क्राइम मिस्ट्रीज को इसके ज़रिए दर्शकों तक लाया जाता है। इसमें पूरी इन्वेस्टिगेशन से लेकर फॉरेंसिक, डॉग स्क्वाड, वकील, इन सब लोगों के ओपिनियन भी बताए जाते हैं। आज मैं आपके लिए इसी सीरीज में से एक लेटेस्ट स्टोरी का एक्सप्लेन लेकर आई हूँ। बंगलोर शहर में दहशत मचाने वाले एक मिस्ट्री लेडी साइको किलर की एक कहानी है, जो सिर्फ मैरिड औरतों को टारगेट कर उनको अगवा करता था, फिर उनका बेरहमी से रेप करके उनको मार भी डालता था। सबसे चौंकाने वाली बात तो ये थी कि वो ये सब वारदात दिन दहाड़े करता था और गुनहगार को पकड़ना पुलिस के लिए काफ़ी मुश्किल भी था, क्योंकि वो हमेशा अपना हुलिया बदलता था। बंगलोर में उसने कुछ इस तरह अपनी दहशत कायम की थी कि औरतों को अपने साये से भी डर लगने लगा था। लोगों ने अपने घरों को चारों तरफ से ग्रिल लगवा के पिंजरे में ही अपने आप को कैद कर लिया था। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब न किया हो तो प्लीज़ अभी कर दीजिए और वीडियो को एंड तक देखकर मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। तो चलिए आज डॉक्यूमेंट्री टाइप स्टोरी को कवर करते हैं। कहानी की शुरुआत होती है 1996 में। बंगलोर से करीब 200 किलोमीटर दूर बसे चित्रदुर्ग डिस्ट्रिक्ट उन दिनों काफ़ी शांत हुआ करता था। वहाँ की लाइफस्टाइल काफ़ी सिंपल और शांत थी। पुलिस ने भी उधर कभी कोई संगीन घटना की वारदात का केस नहीं देखा था। लेकिन 13 नवंबर 1996 वाले दिन दिव्या नाम की एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय एक फैमिली फंक्शन अटेंड करके अपने ऑफिस जा रही होती है। जल्दी पहुंचने के चक्कर में वो खेतों के बीच वाला कच्चा सुनसान रास्ता पकड़ लेती है। इसी बीच एक आदमी पीछे से आकर उसे पकड़कर खेतों में घसीटते हुए ले जाता है। वहां जाकर वो पहले तो उसके सब कपड़े फाड़ देता है। इसके बाद उसके सब जेवर उसके बदन से कुछ इस तरह से छीनता है कि उस वजह से दिव्या को काफ़ी चोटें भी आती है। इसके बाद काफ़ी बेरहमी से वो उसके ऊपर बलात्कार भी करता है। इसके बाद वो आदमी गायब हो जाता है। गांव के स्थानिक लोगों को इस घटना की खबर लगने पर वो पुलिस को इन्फॉर्म कर देते हैं। पुलिस आने के बाद दिव्या की हालत देखकर वो भी सहम जाते हैं। दिव्या को सहारा देते हुए जब वो उसे मेडिकल सेंटर ले जाने की बात करते हैं तब दिव्या पुलिस की मदद लेने से इनकार करती है और डर के मारे वो कोई कंप्लेंट किए बिना ही वहां से अपने घर चली जाती है। इसके बाद वो चित्रकूट छोड़कर कहाँ चली जाती है इस बात की किसी को खबर नहीं लगती। इस घटना के बाद 6 दिसंबर को एक मामला चित्रकूट से ही सामने आता है। पल्लवी नाम की एक टीनेज लड़की शाम के वक्त आटा लाने जब गांव के चक्के में जाने से घर से निकलती है, उसके बाद वो लौटती ही नहीं। पुलिस द्वारा छानबीन करने के बाद पल्लवी की बॉडी उन्हें दूसरे दिन जंगलों के बीच काफ़ी गंदी हालत में मिलती है।
जिस बात से पल्लवी के साथ गैंग रेप होने से आशंका पुलिस को होती है। फॉरेंसिक जांच के बाद पल्लवी के प्राइवेट पार्ट्स में भी काफी घाव किए गए थे, एक कंफर्म होता है और साथ में सीमेंट सैंपल्स भी मिलते हैं। पुलिस इन घटनाओं की तफ्तीश में जुटी होती है, मगर उन्हें कोई सुराग नहीं मिल पाता। इसी बीच उन्हें एक अननोन सोर्स से लेटर आता है, जिसमें पल्लवी रेप मर्डर केस में वहां के बड़े लोगों के बच्चे इन्वॉल्व होने के बारे में लिखा होता है। मगर पुलिस को ऐसी कोई भी आशंका पहले से न होने के कारण उस लेटर को इग्नोर कर देते हैं। मीडिया और अपोजिशन पार्टियां इनके प्रेशर से झुककर ये मामला स्टेट सीआईडी को सौंपा जाता है। डिटेल इन्वेस्टिगेशन के बाद सीआईडी ऑफिसर्स को एक रे ऑफ होप हासिल होता है। चार दिसंबर की रात को अपने काम से लौटते वक्त गीता नाम की एक लड़की संग एक घटना हुई थी। गीता अपने रोज के रास्ते घर आ रही थी, इसी बीच उसके पिताजी भी उसको रास्ते में मिलते हैं। फिर वो दोनों साथ चलने लगते हैं। घर के पास आने पर उसके पिताजी गांव में दवाई लेने मेडिकल रुकते हैं। तब गीता अपने घर की ओर अकेले ही बढ़ जाती है। गन्ने के खेतों के पास गीता पर पीछे से कोई हमला कर देता है। गीता पुलिस में भर्ती होने के लिए प्रिपरेशन कर रही थी, जिस वजह से वो फिजिकली और मेंटली भी स्ट्रांग थी। वो तुरंत उस आदमी का सर अपने हाथों से पकड़ लेती है। उसको उस आदमी के बाल पुलिस से छोटे महसूस होते हैं। वो आदमी भी काफी स्ट्रांग था। गीता के ताकत के बावजूद वो उसे खेतों में घसीट रहा था और उसके कपड़े फाड़ने में लगा था। इसी बीच गीता के पिताजी पीछे से ये सब देखते हैं और एक पत्थर उस आदमी के सर पर फेंकते हैं। इस बात से डरकर वो आदमी भाग जाता है। अंधेरे की वजह से उस आदमी का चेहरा कोई नहीं देख पाता, मगर उसके अपीयरेंस को गीता अच्छे से नोटिस कर लेती है। इस मामले को गीता बढ़ाना नहीं चाहती थी, इसलिए वो कोई कंप्लेंट नहीं करती। मगर सीआईडी को केस सौंपे जाने के बाद वो उनके सामने आती है। इसी बीच उसका सिलेक्शन पुलिस में हो जाता है और ट्रेनिंग में जाने लग, लगने के बाद वहाँ एक लड़का उसे उसी रात वाला वो दरिंदा होने की आशंका आती है। सीआईडी ऑफिसर्स को ये बात जब गीता बताती है तब उस लड़के की जानकारी निकालने पर सीआईडी वालों को पता चलता है कि चार दिसंबर को उमेश रेड्डी नामक वही लड़का सेंटर से दो घंटों के लिए बाहर गया तो था और वहां से लौटने पर उसके सर पर एक घाव भी था जिसे उसने फिसलने की वजह से लगा है ये बताया था। फिर क्या था, सीआईडी वाले उसके रूम की छानबीन करने लगते हैं। तब उनको कुछ अजीबोगरीब सामान उसके रूम से मिलते हैं। फीमेल्स के अंडरगारमेंट्स और कपड़े वहां मिलते हैं। उमेश से ये सब क्या है ये पूछने पर वो बताता है कि ये सब मैं रात में पहनकर सोता हूँ। इस जवाब से सीआईडी वालों को एक साइको डिसऑर्डर वाला इंसान लगने लगता है। उसकी पूरी जानकारी निकालने पर सीआईडी वालों को पता चलता है कि उमेश बसप्पा नामालिगे इस गांव में था। ये गांव चित्रकूट जिले में ही पड़ता है। उमेश के फैमिली में उसके सिवा उसके माता पिता, दो भाई और एक बहन थी। उसका एक भाई बाद में गायब भी हुआ था, जिसके बारे में उसके घर वाले भी नहीं जानते थे। उमेश बचपन से ही क्रिमिनल माइंडेड था। स्कूली दिनों में वो बच्चों के बैग में से चीजें चुराता था।
बड़े होने पर गांव के लोगों की कीमती चीजें, पालतू जानवर, इन पे हाथ साफ करता था। उसकी चोरी सी आदत से उसकी माँ नाखुश थी तो उसके पिताजी उस पर खुश थे। वो अपने बेटे के समर्थन में सबसे झगड़ा मोड़ लेते थे। इस बात से गांव में कोई उसके फैमिली से रिश्ता नहीं रखता था। उनका परिवार काफी गरीब था और पानी न होने के कारण वो खेत में ज्यादा कुछ उगा भी नहीं पाते थे। उमेश की हरकतों की वजह से गांव वाले उसे गांव से बाहर ही भगा देते हैं। इसके बाद वो सी आर पी एफ में ज्वाइन हो जाता है और कश्मीर में ट्रेनिंग के दौरान वो वहाँ के कमांडेंट के बेटी को ही छेड़ देता है। इसके बाद वहाँ से भागकर वो चित्रकूट में आकर पुलिस फोर्स में ज्वाइन हो जाता है। दिव्या के साथ वाला क्राइम को मानने पर सीआईडी वाले उसे स्टेट पुलिस को सौंप देते हैं, मगर उमेश भी काफी शातिर होता है। वो वहां से बेल लेकर कुछ ही दिनों में बंगलोर भाग जाता है। वहां कूड़ा कचरा जमा करने का काम करते करते उन लोगों के घरों में चोरियां भी करता है। एक रोज लोगों ने पकड़ने के बाद जब पुलिस उसकी छानबीन करती है तब वो अपना नाम रमेश बताता है। उसके घर से पुलिस को कीमती गहने मिलते हैं और साथ में ढेर सारे लड़कियों के अंडरगारमेंट्स भी मिलते हैं। उससे पूछने पर वो बताता है कि उसने पिनिया नाम के एक जगह से चुराए थे और उनका स्मेल लेके वो अपने आप को रात में उत्तेजित करता है। पिनिया में जाकर पूछताछ करने पर वहाँ एक संध्या नाम की एक औरत मिलती है जो उमेश ने मेरे साथ गलत हरकत की और मेरे यहाँ से वो कपड़े चुरा कर ले गया ये बताती है। उसने पुलिस को इस बात की तभी कंप्लेंट भी की थी और उसे पकड़ा भी गया था, ये बात भी बताती है। इसके बाद रमेश का असली नाम सुरेश ही था, ये बात पता चलती है। उमेश मेरे पैर की हड्डी टूटी है ऐसा बताकर उस पर डॉक्टर से प्लास्टर भी चढ़वा लेता है। पुलिस की हिरासत में वो हमेशा पैर में तकलीफ है ये दिखाता है। इसी बात का फायदा लेकर एक दिन कोर्ट जाते वक्त वो पुलिस के वैन से भाग भी जाता है। इसके बाद सीआईडी वाले भी उसे ढूंढने लगते हैं क्योंकि इन सब कांडों के पीछे वही है ये बात का उन्हें शक होता है। इसी बीच 1988 की एक घटना हमें दिखाते हैं जिसमें राजू नाम का एक छोटा लड़का अपनी माँ के साथ बंगलोर के पास में ही रह रहा होता है। उसके पिताजी काफी पहले ही गुजर चुके होते हैं। उसकी माँ अकेले ही मेहनत करके उसकी परवरिश कर रही थी। इसी बीच एक दिन जब राजू खेल के घर वापस आता है तब वो अपनी माँ को बिना कपड़ों के जमीन पर गिरी देखता है और उसके प्राइवेट पार्ट से खून भी आते देखता है। तब वही खड़ा एक आदमी राजू से बोलता है कि तुम्हारी माँ पे भूत का साया है, मैं एक तांत्रिक को लेकर लौटता हूँ, तब तक तुम यहीं बैठो। इसके बाद वो आदमी लौटता ही नहीं। अड़ोस पड़ोस के लोग आकर इस बात को जान लेते हैं कि राजू की माँ को रेप करके चोर ने मार दिया है और घर भी साफ किया है। चोर का चेहरा राजू तो नहीं देखा था, मगर बातों से हमें एक करतूत उमेश की ही होगी ये समझ में आता है। इसी बीच बंगलोर में और भी सिमिलर हादसे होते रहते हैं।
पुलिस हर केस में फिंगरप्रिंट्स के सिवाय कोई चश्मदीद गवाह खोज नहीं पाती थी। एक रोज एक ज्योत्सना नामक प्रेग्नेंट लेडी काफी बहादुरी से उमेश के हमले का सामना करती है और अपने पड़ोसी की मदद से उमेश को पुलिस के हवाले कर ही देती है। फिंगरप्रिंट्स के जरिए उमेश ही बंगलोर का बीस्ट होने की बात कंफर्म होती है। फातिमा, नैना, रेवती इन औरतों को भी काफी दरिंदगी से उसने मारा था, ये बात तो मान लेता है। मगर उमेश भी काफी शातिर था। वो पुलिस के सामने दिए बयान से कोर्ट में मुकर जाता था। शुरुआत में तो उसके केस को लड़ने वकील मिलते थे, मगर बाद में पब्लिक प्रोटेस्ट को देखकर कोई वकील सामने भी नहीं आ रहा था। शुरुआत में हमने देखा दिव्या के केस में भी उमेश उसके गहने कहाँ छुपाए हैं ये दिखाकर उस जुल्म को कबूल कर लेता है। पूरे बंगलोर और चित्रकूट की पुलिस उमेश के कारनामों से वाकिफ थी। स्टेट सीआईडी में भी उसको हर कोई जानता था। ऊपर से सीधा सीधा दिखने वाला उमेश कैसा शैतान अंदर पाल रहा था ये बताने में भी उन्हें शर्म आती थी। उमेश के करतूतों की वजह से पीड़ित महिलाएं डर कर या फिर अपने परिवार के प्रेशर से कोर्ट में बयान देने आती ही नहीं थी, जिस वजह उमेश को फांसी के फंदे तक पहुंचाना पुलिस के लिए मुश्किल हो रहा था। मगर राजू नाम के लड़के के बयान पर उसे एक जज ने फांसी की सजा सुना दी। जनता इस बात से काफी खुश थी, मगर राष्ट्रपति को निवेदन देकर उमेश ने वो सजा भी आजन्म कारावास में करा ली। आज भी वो कर्नाटक के सेंट्रल जेल में अपने गुनाहों की सजा भुगत रहा है। तो दोस्तों, आपको ये रियल स्टोरी कैसी लगी ये मुझे comment करके ज़रूर बताइए। ये स्टोरी स्क्रिप्टेड न होने की वजह से आपको शायद इसमें कुछ पार्ट मिसिंग भी लगे होंगे, मगर यही इसका जॉनर है। तो चलिए अब वक्त हुआ है आपसे विदा लेने का। आप सब खुश रहिए, हंसते रहिए, इसी दुआ के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। Good bye.